जय हिंद दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम वर्तमान में कौन क्या है 2024 को पढ़ने वाले हैं। अभी कई सारे महत्वपूर्ण पदों पर नियुक्तियां हुई हैं और मोदी मंत्रिमंडल के गठन के बाद बहुत ही बड़ा बदलाव हो चुका है। तो आज के इस वीडियो में हम सभी नए अपडेट को डिस्कस करेंगे। आइए दोस्तों शुरुआत कर लेते हैं नंबर फर्स्ट क्वेश्चन से। जून 2024 में लोकसभा के अस्थायी अध्यक्ष यानी कि प्रोटेम स्पीकर के रूप में किसे नियुक्त किया गया? लोकसभा के जो प्रोटेम स्पीकर हैं ये बनाए गए हैं Bhartrihari Mahtab. C option correct हो जाएगा। देखिए दोस्तों, राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने सात बार के सांसद भर्तृहरि महताब को लोकसभा का प्रोटेम स्पीकर नियुक्त किया है। ठीक है, जो भर्तृहरि महताब हैं ये उड़ीसा की कटक सीट से सांसद हैं और प्रोटेम स्पीकर जो है ये लोकसभा अध्यक्ष के चुनाव तक लोकसभा का पीठासीन अधिकारी रहता है। ठीक है, और जैसे ही लोकसभा अध्यक्ष का चुनाव हो जाएगा तो इसका फिर कोई काम नहीं रहता है। ठीक है, तो चुनाव तक ये पीठासीन अधिकारी बना रहता है। नेक्स्ट वन की बात करें, जून 2024 में लगातार तीसरी बार भारत के प्रधानमंत्री पद की शपथ किसने ली है? तो तीसरी बार प्रधानमंत्री बन गए हैं नरेंद्र मोदी जी। ठीक है, और 9 जून को राष्ट्रपति भवन में इन्होंने शपथ ली है और नरेंद्र मोदी जी लगातार तीसरी बार भारत के प्रधानमंत्री बन गए हैं। ठीक है, और दोस्तों नरेंद्र मोदी जी जवाहरलाल नेहरू के बाद ऐसे दूसरे नेता हैं जिन्होंने तीसरी बार पद और गोपनीयता की शपथ ली है। नेक्स्ट है, मोदी कैबिनेट 3.0 में देश के सबसे कम उम्र के कैबिनेट मंत्री कौन बने हैं? यानी कि सबसे युवा कैबिनेट मंत्री कौन बने हैं? करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों राम मोहन नायडू। ए ऑप्शन सही हो जाएगा। दोस्तों तेलुगु देशम पार्टी के सांसद हैं राम मोहन नायडू और ये मोदी सरकार में देश के सबसे कम उम्र के कैबिनेट मिनिस्टर बने हैं। इनकी उम्र कितनी है? तो करीब ये 36 साल के हैं और इनको कौन सा मंत्रालय दिया गया है? तो नागरिक उड्डयन मंत्रालय इनको दिया गया है। राम मोहन नायडू लगातार तीसरी बार श्रीकाकुलम सीट से सांसद हैं। ठीक है, ये सीट आंध्र प्रदेश की सीट है। नेक्स्ट की बात करें तो पीएम मोदी 3.0 मंत्रिमंडल में सबसे अमीर मंत्री कौन है? सबसे अमीर मंत्री की हम बात करें दोस्तों ये हैं चंद्रशेखर पेम्मासानी। सी ऑप्शन सही हो जाएगा। ठीक है, और ये कौन सी पार्टी से हैं? तो टीडीपी पार्टी से हैं। आंध्र प्रदेश की गुंटूर सीट से इन्होंने चुनाव जीता है और इनको ग्रामीण विकास व संचार राज्य मंत्री बनाया गया है।
नेक्स्ट है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नए प्रधान सचिव कौन बन गए हैं? तो मोदी जी के नए प्रधान सचिव बन गए हैं प्रमोद कुमार मिश्रा। बी ऑप्शन सही हो जाएगा। नेक्स्ट, भारतीय वाणिज्य और उद्योग महासंघ यानी कि फिक्की के नए महानिदेशक के रूप में किसे नियुक्त किया गया? तो फिक्की की जो नई महानिदेशक हैं ये ज्योति विज बन गई हैं। ए ऑप्शन सही हो जाएगा। ज्योति विज को फिक्की का नया महानिदेशक नियुक्त किया गया है और ये फिक्की में उन्नीस सौ तिरानवे में शामिल हुई थी, ठीक है। और ये फिक्की के पूर्व महासचिव शैलेश पाठक का स्थान लेंगी। और हम बात करें फिक्की की तो स्थापना 1927 में, हेडक्वार्टर नई दिल्ली में, और इसके अध्यक्ष कौन हैं? अनीस शाह जो हैं वर्तमान में फिक्की के अध्यक्ष हैं। नेक्स्ट, केंद्र सरकार ने अजीत डोभाल को राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार यानी कि एनएसए नियुक्त किया है। उन्होंने कौन सी भी बार पद संभाला है? तो दोस्तों अजीत डोभाल काफ़ी फेमस पर्सनालिटी हैं और ये जो हैं ये लगातार तीसरी बार भारत के एनएसए बने हैं। ए ऑप्शन सही हो जाएगा। तो मोदी जी ने अजीत डोभाल को तीसरी बार एनएसए यानी कि नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र नियुक्त किया है। अजीत डोभाल उन्नीस सौ अड़सठ बैच के आईपीएस अधिकारी हैं और ये आईबी के प्रमुख भी रह चुके हैं। और अजीत डोभाल पहली बार जो हैं इकतीस मई 2014 को राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार बने थे। एनएसए की बात करें तो उन्नीस सौ अंठानवे में स्थापना हुई थी, हेडक्वार्टर इसका मुंबई के अंदर। भारतीय नौसेना की पहली महिला हेलीकॉप्टर पायलट कौन बनी है? भारतीय नौसेना की पहली महिला हेलीकॉप्टर पायलट जो हैं ये अनामिका बी राजीव बन गई हैं। ये ऑप्शन सही हो जाएगा। हाल ही में नीति आयोग के नए डायरेक्टर कौन बने हैं? दोस्तों नीति आयोग के जो नए डायरेक्टर हैं ये आशीष कुमार दास बने हैं। ये ऑप्शन सही हो जाएगा। नीति आयोग की स्थापना योजना आयोग के स्थान पर 1 जनवरी 2015 को करी गई थी। हेडक्वार्टर नई दिल्ली में है। इसके सीईओ कौन है? तो बीवीआर सुब्रमण्यम। उपाध्यक्ष कौन है? सुमन के बेरी। अध्यक्ष कौन होते हैं? तो प्रधानमंत्री अध्यक्ष होते हैं। तो नरेंद्र मोदी जी वर्तमान में नीति आयोग के अध्यक्ष हैं। भारत के नए स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्री कौन बने हैं? करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा को हेल्थ मिनिस्टर बनाया गया है। हम और डिटेल से समझ लेते हैं। जेपी नड्डा गुजरात से राज्यसभा सांसद हैं और इनको स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय दिया गया है। इसके साथ इनको रसायन एवं उर्वरक मंत्रालय भी दिया गया है, ठीक है। और ये गुजरात से राज्यसभा सांसद हैं, इनने चुनाव नहीं लड़ा लोकसभा का, और ये बीजेपी के अध्यक्ष रहे 2019 से लगाकर अभी तक।
नेक्स्ट, भारत के नए कृषि एवं किसान कल्याण मंत्री कौन बने हैं? तो मध्य प्रदेश के पूर्व सीएम शिवराज सिंह चौहान को कृषि एवं किसान कल्याण मंत्री बनाया गया है। ठीक है, मध्य प्रदेश की विदिशा सीट से इनने चुनाव जीता है और इन्होंने देश की तीसरी सबसे बड़ी जीत दर्ज करी है। इनको कृषि एवं किसान कल्याण मंत्रालय और ग्रामीण विकास मंत्रालय दिया गया है। हराया है कांग्रेस के भानु प्रताप शर्मा को और मध्य प्रदेश के ये चार बार सीएम रह चुके हैं। भारत के नए ऊर्जा, आवास और शहरी विकास मंत्री कौन बने हैं? करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों मनोहर लाल खट्टर। ये कौन है? तो ये हरियाणा के सीएम हैं। डिटेल की बात करें तो इनने हरियाणा की करनाल सीट से चुनाव जीता और इनको ऊर्जा, आवास और शहरी विकास मंत्रालय दिया गया। हराया है कांग्रेस के दिव्यांशु बुद्धिराजा को और ये हरियाणा के दो बार सीएम रह चुके हैं। दोस्तों इसी प्रकार से यदि आप डिटेल में Current Affairs को पढ़ना चाहते हैं, टॉपिक वाइज Current Affairs को पढ़ना चाहते हैं, Current Affairs को बिल्कुल आसान भाषा में पढ़ना चाहते हैं जिस प्रकार से हम पढ़ रहे हैं, तो हमारी Current Affairs की पूरे यूट्यूब की सबसे बेस्ट ई बुक लॉन्च हो गई है। इस ई बुक पर मैं पिछले दो से तीन साल से मेहनत कर रहा हूं, ठीक है, तो मेरी पूरी दो से तीन साल की मेहनत आप ले सकते हैं ओनली सिक्सटी नाइन रुपीज़ में, ठीक है। इसी क्रम में हमारी Static Gk की ई बुक लॉन्च हो गई है, साइंस की ई बुक लॉन्च हो गई है। इन सारी ई बुक्स का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, तो फटाफट से इन सभी ई बुक्स को आप ज़रूर परचेस कर लीजिए। ई बुक्स का जो डेमो है ना, वो भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ही मिल जाएगा। पहले डेमो देखें और यदि आप एक बार डेमो देख लेंगे तो मेरी गारंटी है आप ई बुक को ज़रूर परचेस करेंगे। नेक्स्ट है, एच डी कुमार स्वामी ने किस लोकसभा सीट से चुनाव जीता? तो एच डी कुमार स्वामी की बात करें, इनने कर्नाटक की मांड्या सीट से चुनाव जीता है और कर्नाटक की मांड्या सीट से चुनाव जीता है। इनको भारी उद्योग और इस्पात मंत्रालय दिया गया है, ठीक है। हराया है कांग्रेस के वेंकट रमन को। और हम बात करें एच डी कुमार स्वामी की, तो जो पूर्व प्रधानमंत्री हैं एच डी देवगौड़ा, उनके ये बेटे हैं। कर्नाटक के दो बार ये मुख्यमंत्री भी रह चुके हैं। भारत के नए जनजातीय मामलों के मंत्री कौन बने हैं? तो दोस्तों जुएल ओरांव जो हैं ये भारत के नए जनजातीय मामलों के मंत्री बनाए गए हैं, ठीक है। इनने उड़ीसा की सुंदरगढ़, सुंदरगढ़ सीट से चुनाव जीता है। जनजातीय कार्य मंत्रालय इनको दिया गया, ठीक है। लगातार छठी बार ये सांसद बने हैं। अटल बिहारी की सरकार में ये मंत्री रह चुके हैं। भारतीय नौसेना के नए प्रमुख कौन बने हैं? तो दोस्तों दिनेश कुमार त्रिपाठी नौसेना के नए प्रमुख बने हैं। और इसी क्रम में अभी सेना प्रमुख भी बने हैं, ठीक है, यानी कि थल सेना के प्रमुख। इनका नाम क्या है? उपेंद्र द्विवेदी इनका नाम है। ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। सभी सेनाओं के प्रमुख की बात करें, सबसे पहले हम सीडीएस की बात करें, सीडीएस कौन है? अनिल चौहान है, ठीक है। नौसेना प्रमुख बने हैं दिनेश कुमार त्रिपाठी, थल सेना प्रमुख बने हैं उपेंद्र द्विवेदी, वायुसेना प्रमुख कौन है? विवेक राम चौधरी हैं। नेक्स्ट है, इदासीसा नोंगरोंग को किस राज्य की पहली महिला पुलिस महानिदेशक नियुक्त किया गया? तो दोस्तों इनका नाम याद रखना, नाम क्या है? इदासीसा नोंगरोंग। और ये जो है ये मेघालय की पहली महिला डीजीपी बनी है। बी ऑप्शन सही हो जाएगा। नेक्स्ट वन की बात करें, हाल ही में किसको संघ लोक सेवा आयोग यानी कि यूपीएससी का डायरेक्टर नियुक्त किया गया? तो यूपीएससी के जो नए डायरेक्टर हैं ये हंसा मिश्रा बने हैं। सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। यूपीएससी की हम बात कर लेते हैं। यूपीएससी क्या है? एक संवैधानिक संस्था है, यानी कि संविधान में कहीं ना कहीं इसका उल्लेख किया गया। कहाँ पर? संविधान के अनुच्छेद 315 में इसका उल्लेख किया गया है। यूपीएससी का full form union public service commission होता है। स्थापना 1926 में, हेडक्वार्टर है इसका न्यू दिल्ली में। अध्यक्ष कौन है? मनोज सोनी। और नए डायरेक्टर बने हैं हंसा मिश्रा। नेक्स्ट है, हाल ही में एसएससी का अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया? एसएससी यानी कि स्टाफ सिलेक्शन कमीशन, और इसका अध्यक्ष बनाया गया है राकेश रंजन के लिए। और एसएससी की स्थापना कब हुई थी? 1975 में। हेडक्वार्टर है इसका नई दिल्ली के अंदर। बताइए, देश की आतंकवाद निरोधक इकाई राष्ट्रीय सुरक्षा गार्ड यानी कि एनएसजी का प्रमुख किसे नियुक्त किया गया? तो नलिन प्रभात जो हैं ये एनएसजी के प्रमुख बने हैं, ठीक है। और एनएसजी का full form national security guard होता है। स्थापना 1986 में, हेडक्वार्टर नई दिल्ली में। प्रमुख कौन है? तो नलिन प्रभात प्रमुख हैं। एनएसजी जो है ये देश में आतंकवादी विरोधी गतिविधियों से निपटने का काम करता है। हाल ही में महाराष्ट्र की पहली महिला पुलिस महानिदेशक कौन बनी है? दोस्तों महाराष्ट्र की पहली महिला डीजीपी जो है ये रश्मि शुक्ला बनी है। बी ऑप्शन सही हो जाएगा। हाल ही में उड़ीसा विधानसभा की पहली महिला स्पीकर कौन बनी है? करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन डी प्रमीला मलिक। हाल ही में राधा रतूड़ी किस राज्य की पहली महिला मुख्य सचिव बनी है? तो राधा रतूड़ी उत्तराखंड की पहली महिला मुख्य सचिव बनी है। आरबीआई के वर्तमान में गवर्नर कौन है? तो दोस्तों शक्तिकांत दास जो हैं ये आरबीआई के वर्तमान में कौन से नंबर के? 25वें नंबर के गवर्नर हैं। अप्रैल 2024 में केंद्रीय जांच ब्यूरो यानी कि सीबीआई में संयुक्त निदेशक के रूप में किसे नियुक्त किया गया? तो सीबीआई के जो ज्वाइंट डायरेक्टर हैं ये अनुराग कुमार बने हैं। कौन बने हैं? ज्वाइंट डायरेक्टर बने हैं अनुराग कुमार। और सीबीआई के डायरेक्टर कौन है? प्रवीण सूद हैं। स्थापना उन्नीस में, हेडक्वार्टर जो है न्यू दिल्ली के अंदर स्थित है। अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय की पहली महिला कुलपति कौन बनी है? मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है। तो अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय की पहली महिला कुलपति बन गई हैं नईमा खातून। नेक्स्ट है, भारतीय मूल के ऐसे व्यक्ति का नाम बताइए जो कि ब्रिटिश ब्रॉडकास्टिंग कॉरपोरेशन के अध्यक्ष बने हैं। तो दोस्तों ब्रिटिश ब्रॉडकास्टिंग कॉरपोरेशन के अध्यक्ष बनने वाले भारतीय मूल के पहले ऐसे व्यक्ति का नाम है Sameer Shah. D option correct हो जाएगा। नेक्स्ट है, निम्न में से किसे भारत का दूसरा लोकपाल नियुक्त किया गया? तो भारत के पहले लोकपाल कौन थे? पिनाकी चंद्र घोष थे, यानी कि पीसी घोष भारत के पहले लोकपाल थे। और भारत के दूसरे नंबर के लोकपाल बने हैं अजय माणिकराव खानविलकर। सी ऑप्शन सही हो जाएगा। भारतीय दूरसंचार नियामक प्राधिकरण यानी कि ट्राई का नया अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया? दोस्तों अनिल कुमार लाहोटी ट्राई के नए अध्यक्ष बने हैं। ट्राई का full form telecom regulatory authority of India होता है। स्थापना उन्नीस सौ संतानवे में, हेडक्वार्टर है न्यू दिल्ली में, अध्यक्ष बने हैं अनिल कुमार लाहोटी। दोस्तों आपको मेरे पढ़ाने का तरीका, कंटेंट की क्वालिटी अगर अच्छी लग रही है ना तो वीडियो को लाइक करें और इसी प्रकार की यदि आप वीडियो चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, ठीक है, और बेल आइकन भी दबा लें। बताइए, भारत सरकार ने सोलहवें वित्त आयोग का अध्यक्ष किसे नियुक्त किया है? दोस्तों सोलहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष बन गए हैं अरविंद पनगड़िया, ठीक है। दिसंबर 2023 में सोलह वित्त आयोग का गठन किया था केंद्र सरकार ने और इसके लिए अध्यक्ष बनाया अरविंद पनगड़िया को, ठीक है। पंद्रह वित्त आयोग के अध्यक्ष थे एन के सिंह और पहले वित्त आयोग जो था इसके अध्यक्ष थे के सी नियोगी। सोलह वित्त आयोग के अध्यक्ष बनाए गए हैं अरविंद पनगड़िया और सोलह वित्त आयोग के सचिव भी बनाए गए हैं। इनका नाम क्या है? ऋत्विक रंजनम पांडे इनका नाम है। वित्त आयोग एक संवैधानिक निकाय है और संविधान के अनुच्छेद 280 के तहत जो है वित्त आयोग का गठन किया जाता है। भारत सरकार भारत के नए केंद्रीय सतर्कता आयुक्त तो कौन बने हैं? करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों ए एस राजीव जो हैं ये भारत के नए केंद्रीय सतर्कता आयुक्त बने हैं। बताइए, राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग के अध्यक्ष का नाम क्या है? करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों किशोर मकवाना, बी ऑप्शन सही हो जाएगा। रेलवे सुरक्षा बल के नए महानिदेशक कौन बने हैं? दोस्तों मनोज यादव जो है ये रेलवे सुरक्षा बल यानी कि आरपीएफ के नए महानिदेशक बने हैं। भारतीय प्रतिस्पर्धा आयोग की पहली महिला अध्यक्ष कौन बनी है? करेक्ट आंसर हो जाएगा रवनीत कौर। हाल ही में किसे तीसरी बार एशियाई क्रिकेट परिषद का अध्यक्ष चुना गया है? तो तीसरी बार एसीसी के चेयरमैन बने हैं अमित शाह के बेटे जय शाह। नेक्स्ट है, भारतीय मूल के ऐसे पहले व्यक्ति कौन हैं जिनको वर्ल्ड बैंक का अध्यक्ष नियुक्त किया गया? तो वर्ल्ड बैंक के अध्यक्ष बनने वाले भारतीय मूल के पहले व्यक्ति हैं Ajay Banga. D option correct हो जाएगा। तो भारतीय अमेरिकी हैं अजय बंगा और इनको अमेरिका के प्रेसिडेंट जो बाइडेन ने वर्ल्ड बैंक का अध्यक्ष नियुक्त किया है। वर्ल्ड बैंक क्या है? तो दुनिया के देशों को विकास के लिए लोन देता है, ठीक है। तो दुनिया के देशों को विकास के लिए लोन देना ये वर्ल्ड बैंक का प्रमुख काम होता है। और इसी प्रकार की एक और संस्था होती है आईएमएफ। इसका काम क्या होता है? तो डूबती और बर्बाद होती अर्थव्यवस्थाओं को उबारले उबारने के लिए लोन देना, ठीक है। और वर्ल्ड बैंक की स्थापना 1944 में, हेडक्वार्टर है इसका अमेरिका के वॉशिंगटन डीसी में। नेक्स्ट है केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल यानी कि सीआईएसएफ की पहली महिला चीफ कौन बनी है? करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन बी नीना सिंह। हाल ही में भारत का नया महासर्वेक्षक किसे नियुक्त किया गया? तो भारत के नए महासर्वेक्षक बनाए गए हैं हितेश कुमार एस मकवाना। नेक्स्ट है भारत के पचासवें मुख्य न्यायाधीश कौन बन गए हैं? दोस्तों डी वाई चंद्रचूड़ भारत के पचासवें मुख्य न्यायाधीश हैं, ठीक है। भारत के पहले दलित मुख्य सूचना आयुक्त तो कौन बने हैं? करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों हीरालाल सामरिया जो हैं ये भारत के पहले दलित मुख्य सूचना आयुक्त बने हैं। रेलवे बोर्ड की पहली महिला चेयरपर्सन और सीईओ कौन बनी है? करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों Jaya Verma Sinha, A option correct हो जाएगा। भारत के नए मुख्य चुनाव आयुक्त कौन है? दोस्तों हम बात करें मुख्य चुनाव आयुक्त की तो वर्तमान में है राजीव कुमार और कौन से नंबर के हैं? पच्चीसवें नंबर के हैं। नेक्स्ट है भारत के नए महान्यायवादी यानी कि अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया कौन बने हैं? तो भारत के नए अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया जो हैं ये बने हैं आर वेंकटमणि, सी ऑप्शन सही हो जाएगा। और हम बात करें दोस्तों महान्यायवादी की तो देश का सबसे बड़ा विधि अधिकारी होता है महान्यायवादी, ठीक है। और महान्यायवादी के पद का प्रावधान आर्टिकल 76 में किया गया है। और महान्यायवादी की नियुक्ति किसके द्वारा करी जाती है? राष्ट्रपति के द्वारा महान्यायवादी की नियुक्ति करी जाती है। जितने भी फैक्ट बत, बता रहा हूँ ये सारे एज अ क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। ये तो हमने बात करी अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया की। अगर हम बात करें सॉलिसिटर जनरल ऑफ इंडिया की तो सॉलिसिटर जनरल ऑफ इंडिया ये देश का दूसरा सबसे बड़ा विधि अधिकारी होता है। वर्तमान में कौन है? तुषार मेहता है। बी ऑप्शन सही हो जाएगा। नेक्स्ट है देश के चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ यानी कि सीडीएस कौन है? तो दोस्तों जन जनरल अनिल चौहान जो हैं ये वर्तमान में देश के सीडीएस हैं, ठीक है। सीडीएस की बात करें तो इसके पद का गठन कब किया गया था? याद रखना 1 जनवरी 2020 को सीडीएस का पद बनाया गया। और भारत के जो पहले सीडीएस हैं कौन बनाए गए थे? बिपिन रावत बनाए गए थे और इनका हेलीकॉप्टर क्रैश दुर्घटना में निधन हो गया था, ठीक है। तो देश के दूसरे नंबर के सीडीएस बने हैं अनिल चौहान। इनका नाम आपको ज़रूर याद रखना। तो दोस्तों जितने भी प्रमुख पदों पर वर्तमान में व्यक्ति हैं, ठीक है, नई नियुक्तियां हुई हैं, उन सभी को हमने पढ़ लिया है कम समय में आसान भाषा में। इसी प्रकार से यदि आप डिटेल में पढ़ना चाहते हैं, कंप्लीट Current Affairs को पढ़ना चाहते हैं, टॉपिक वाइज Current Affairs को पढ़ना चाहते हैं, Current Affairs की ई बुक को परचेस कर लीजिए, Static GK की ई बुक को परचेस कर लीजिए, साइंस की ई बुक को परचेस कर लीजिए। ये सारी ई बुक मैंने और मेरी पूरी टीम ने काफ़ी मेहनत के बाद तैयार करी है, फटाफट से परचेस कर लीजिए। तो एक क्वेश्चन एज अ टेस्ट आपको छोड़कर जा रहा हूँ, इसका आंसर बताइए, भारतीय नौसेना की पहली महिला हेलीकॉप्टर पायलट कौन बनी है? फटाफट से आंसर बताइए। तो thank you दोस्तों, आपको वीडियो ज़रूर अच्छा लगा होगा, लगा है ना? हमें कमेंट करके आप ज़रूर बताइए। वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ, भाई बहनों के साथ सर ज़रूर शेयर कीजिए, ठीक है। साथ में चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि जब भी मैं नया वीडियो डालूं तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। Thank you दोस्तों, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।